ज़िंदगी में क्वेश्चन जस्टिस का ही रहता है। जब एग्ज़ाम देते हैं तो भी जस्टिस के जो विद्यार्थी ज़्यादा मेहनत करते हैं, कई बार होता है कि उनके मार्क्स उतने नहीं आते, जो कम मेहनत करते हैं कई बार उनके मार्क्स ज़्यादा आ जाते हैं। <clears throat> जब हम अपनी जो मेहनत के साथ अपनी परफॉर्मेंस या अपने मार्क्स को कंपेयर करते हैं तो निराशा होती है। तभी एक प्रोसेस होता है कि जो Reevaluation होता है। एक कंसेप्ट Rechecking होता है, एक Reevaluation होता है। Rechecking है कि जो एग्ज़ाम में मार्क्स लगे थे वो दोबारा वेरीफाई होते हैं जब चेकिंग होती है तो वो उसकी काउंटिंग करनी होती है। Rechecking में सिर्फ आपके मार्क्स की काउंटिंग दोबारा होती है, कहीं वो तो गलत नहीं हो गई। दूसरा कंसेप्ट है Reevaluation का। Reevaluation में आपकी जो शीट है, आंसर शीट है, उसको ब्लाइंड कर दिया जाता है, मतलब आपकी आइडेंटिटी ख़त्म कर दी जाती है। उसके बाद मिनिमम टू एग्जामिनर के पास उसको भेजा जाता है और वो इवेलुएट करते हैं, मार्क्स लगाते हैं और उनकी जो एवरेज होती है वो एवरेज कई यूनिवर्सिटियां करती हैं कि दो एवरेज, दो का एवरेज निकालती है, कई जो पहले, जो सबसे पहले आपके मार्क्स थे उनको भी साथ लेके इन दोनों के मार्क्स को ऐड करके एवरेज निकालते हैं, वो आपकी नॉर्मली फाइनल जो मार्क्स है परफॉर्मेंस बन जाती हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि Reevaluation के बाद भी कई स्टूडेंट जो निराश होते हैं। तो ये मैं बताना चाहता हूँ इस video में कि आप अपनी मार्कशीट देख सकते हैं अगर आप Reevaluation के बाद अपनी जो उसके रिजल्ट्स हैं उन, उनसे सेटिस्फाई नहीं है, फिर आपको लगता है कि उनसे कम मार्क्स मेरे लगे हैं, तो आरटीआई के ज़रिए आप यूनिवर्सिटी को आरटीआई डाल के अपनी शीट्स मंगवा सकते हैं जो मार्किंग हुई है। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात, ये video क्यों डाल रहा हूँ कि कई अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो अपने एग्जामिनर जो मार्किंग कर रहे हैं, टीचर कर रहे हैं, मार्क्स लगा रहे हैं, उनको ये नोटिफाई करती हैं कि आपकी शीट्स जो हैं कोई भी स्टूडेंट मंगवा सकता है आरटीआई के ज़रिए। That is why आप ऑनेस्टली केयरफुली जो है मार्क कीजिए। लेकिन आ, कई यूनिवर्सिटियों का रिज़ल्ट बहुत पीछे होता है जहाँ और कई कारण होते हैं कि जल्दी करना होता है। कई बार यूनिवर्सिटी वाले भी कह देते हैं कि जल्दी आप चेक कर दीजिए। ऐसे हालात में इनजस्टिस बढ़ जाता है, ऐसे हालात में अच्छा परफॉर्मर जो होता है जिसने मेहनत की है उसके साथ इनजस्टिस हो जाता है। तो आप अवेयर जब रहेंगे और एग्जामिनर अवेयर रहेगा, जब सिस्टम अवेयर रहेगा, तो ऐसा इनजस्टिस होने के चांसेस कम हो जाएंगे। तो मैं अपनी लाइफ में, मैंने बाईस तेईस साल हो गए हैं तो जिन बच्चों ने मेहनत की थी कई बार वो Reevaluation नहीं फिल करते, उनके पेरेंट्स या फ्रेंड डिस्करेज करते हैं क्योंकि फीस भी लगती है, लगभग हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ लग जाती है। तो मैं कंपेयर करता हूँ अच्छी तरह उसकी पहली परफॉर्मेंस से, उसके पेपर का एनालिसिस करवाता हूँ कि कैसे पेपर हुआ था, क्वेश्चन सभी किए थे, उनके जो हैंड राइटिंग है उसको देखता था। ऐसे कई फैक्टर को कंपेयर करके आप डिसीजन ले सकते हो कि आपको Reevaluation फिल कर देनी चाहिए। दूसरा, अगर फिर भी आप नाराज़ हो तो आरटीआई के ज़रिए आपको अपनी शीट मंगवानी चाहिए। देखिए, जब कोई भी नहीं मंगवाता तो जो टीचर्स हैं जो इवेलुएट करते हैं आपके, जो अथॉरिटी करती है आपके आंसर शीट को इवेलुएट करती है, तो वो फिर लीनियंट, उनकी अपनी मर्ज़ी फिर ज़्यादा चलती है, जस्टिस से हम हिल जाते हैं। इंडिविजुअल फैक्टर भी काउंट करते हैं कि कोई टीचर ज़्यादा मार्क्स लगा देता है, कम मार्क्स लगा देता है। अगर आप अवेयर हो, अगर आप अपना राइट यूज़ करने के लिए एक्टिव हो, तो ये इनजस्टिस कम हो सकते हैं। आपको शायद पता नहीं है, इसी से ही कितनी सैडनेस जहाँ डिप्रेशन और कई बार सुसाइड का सामना करना पड़ता है जो विद्यार्थी मेहनत करते हैं। आ, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अपने राइट्स के लिए अवेयर रहिए। कहीं भी आपको इसके रिगार्डिंग गाइडेंस चाहिए हो कि मुझे Reevaluation, Rechecking या री ये आरटीआई डालनी चाहिए, तो always welcome. Learn to actualize dot in website भी है। uh, uh, इसके अलावा आप सीधी बात कर सकते हो। हम ग्रुप बना रहे हैं, जैसे बीएड एंट्रेंस टेस्ट का ग्रुप है, जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का है, उसमें शामिल हो सकते हो। वहाँ पर उसके लिंक नीचे दिए गए होंगे, वहाँ पर आपको गाइडेंस बड़ी जल्दी मिल जाएगी। तो इस रिगार्डिंग और कोई क्वेश्चन हो कमेंट कर सकते हो। Thank you. Doctor Tirath Singh, learn to actualize.